ऐसे ही एक सज्जन है तमिलनारु के सी मोहन, सी मोहन जी मदुरे में एक सलू चला थे, अपनी महनत की कमाई से इन्हों ने अपनी बेटी की पढ़ाई के लिए पांच लाग खुड़े बचाए थे, लेकिन इन्हों ने ये पूरी राशी इस समय जरुत मंदों, गरीबों की से जवा के लिए खर्च कर दी, इसी तरह अगरतला में खेला चला कर जीवन्यापन करने वाले गवतमदास जी, अपनी रोज मरा की कमाई की बच्चत में से हर रोज दाल चावल करिद कर जरुरत मंदों को खाना खिला रहे, पंजाब के पठान कोट से भी एक ऐसा ही उधारन म मुझे पता चला, यहां दिव्यान भायराजू ने दूसरों की मदद से जोड़ी गई, चोटी सी पुझी से तीन हजार से अधिक मास्क बनवा कर लोगों में बांटे, भायराजू ने इस मुश्कित समय में करीब सो परिवारों के लिए खाने का राशन भी जुटाया, दे गिनत कहानिया इन दिनों हमारे सामने आ रही है, गावों में, छोटे कश्बों में, हमारी बहने, बेतिया, हर दिन, हजारों के संख्या में मास्क बना रही है, तमाम सामाजिक समस्ताय भी इस काम में इनका सयोग कर रही है, साथ्यों, ऐसे कितने ही उधारन हर दिन दिखाई और सुनाई पट रहे हैं, कितने ही लोग, खुद भी मुझे, नमो एप और अन्य माध्यमों के जरिये, अपने प्रयासों के बहरे में बता रहे हैं, कई बार समय की कमी के चलते, मैं बहुत से लोगों का, बहुत से नाम नहीं ले पाता हूं, सेवाभाव से लोगों की मदद कर रहें, ऐसे सभी लोगों की मैं प्रसंसा करता हूं, उनका आदर करता हूं, उनका तहे दिल से अभिनांदन करता हूं, मेरे प्यारे देशवासियों एक और बात जो मेरे मन को छूँ गई है वो है संकज की इस घड़ी में इनोवेशन तमाम देशवासी गावों से लेतर शहरों तक हमारे छोटे व्यपारियों से लेतर स्टार्ट अप तक हमारी लैप्स कोरोना के खिलाब लड़ाई में नए नए तरीके इजाद कर रहे हैं नए नए इनोवेशन कर रहे हैं जैसे नासिक के राजेंद्र रादो का उधार बहुत दिज़्चस्प है राजेंद्र जी नासिक में सतना गाउं के किसान है अपने गाउं को कोरोना संक्रमन से बचाने के लिए हैं उन्होंने अपने ट्रेक्टर से जोड़कर एक सेनिडरिजेशन मशीन बना ली है और ये इनोवेटीव मशीन भहुत प्रभावी तज़गे से काम कर रही है इसी तरह मैं सोशल मीडिया में कई तस्वीरें देख रहा था कई दुकानदारों ने दोगज की दूरी के लिए दुकान में बड़े पाइप्लाइन लगा लिए है जिसमें एक छोर से वो उपर से सामान डालते हैं और दूसरी छोर से ग्रहाक अपना सामान ले लेते हैं इस दोरान पढ़ाई के क्षेतर में भी कई अलग-अलग इनोवेशन सिख्षकों और चांत्रों ने मिल कर किये हैं ऑनलाइन क्लासिस, वीडियो क्लासिस उसको भी अलग-अलग तरीकों से इनोवेट किया जा रहा है कोरोना की वेक्षिन पर हमारी लेव में जो काम हो रहा है उस पर तो दुनिया भर की नजर है और हम सब की आशा भी किसी भी परिस्तिति को बदलने के लिए इच्छा सक्ति के साथ ही बहुत कुछ इनोवेशन पर भी निर्फर करता है हजारों सालों के मानुजात की यात्रा लगातार इनोवेशन से ही इतने आथनेक दोर में पहुँची है इसलिए इस महामारी पर जीट पिलिए हमारी विशेश इनोवेशन भी बहुत बड़ा आधार है साथियों कोरोना के खिलाप लड़ाई का इह रास्ता लंबा है एक ऐसी आपदा जिसका पुरी दुनिया के पास कोई इलाजी नहीं है जिसका कोई पहले का अनुभू भी नहीं है तो ऐसे में नई नई चुनवतियां और उसके करण परिशानियां हम अनुभू भी कर रहे है ये दुनिया के हर कोरोना प्रभावी देश में हो रहा है और इसलिए भारत भी इससे अच्छोता नहीं है हमारे देश में भी कोई वर्ग ऐसा नहीं है जो कठिनाई में न हो परेशानी में न हो और इस अंकट की सबसे बड़ी चोट अगर किसी पर पड़ी है तो हमारे गरीब, मद्दूर, स्लमीक वर्ग पर पड़ी है उनकी तकलीफ, उनका दर्थ, उनकी पूड़ा शब्दों में नहीं कही जा सकती हम में से कौन ऐसा होगा जो उनकी और उनके परिवार के तकलीफों को अनुहों न कर रहा हो हम सब मिलकर इस तकलीफ को इस पीड़ा को बांटने का प्रयास कर रहे है पूरा देश प्रयास कर रहा है हमारे रेल्वे के साथ ही दिन रात लगे हुई है केंद्र हो, राज्ये हो, उस्थानिय स्वलाज के समस्ताय हो हर कोई दिन रात महनत कर रहे है जिस प्रकार रेल्वे के कर्मचारी अज्जुटे हुए है वे भी एक प्रकार से अग्रिम पंक्ति में खड़े कौरोना वारियर्स ही है लाखों, स्रमिकों को टेनों से और बसों से सुरक्षित ले जाना उनके खाने भीने की चिंता करना हर जिल में कौरंटाइन केंद्रों की व्यवस्था करना सभी की टेस्टिंग, चेक अप, उप्चार की व्यवस्था करना ये साब काम लगातार चल रहे है और बहुत बड़ी मात्रा में चल रहे है लेकिन साथियों, जो द्रश्य, आज हम देख रहे हैं इसे देश को अतीत में जो कुछ हुआ उसके अवलोकन और भविश के लिए सीखने का आउसर भी मिला है आज हमारे स्रमिकों की पीड़ा में हम देश की पूर्वी हिस्से की पीड़ा को देख सकते हैं जिस पूर्वी हिस्से में देश का ग्रोथ इंजिन बनने की ख्षमता है जिसके स्रमिकों की बहुबल में देश को नई उचाई पर ले जाने का सामर्त है उस पूर्वी हिस्से का विकास भहुत आवशक है पूर्वी भारत के विकास से ही देश का संतुलित आर्थिक विकास संभव है देश ने जब मुझे सेवा का वसक दिया तभी से हमने पूर्वी भारत के विकास को प्राफिक्ता दी है मुझे संतोश है कि बीते वर्षों में इस दिशा में बहुत कुछ हुआ है और अब प्रवासी मद्दोरों को देखते विए बहुत कुछ नए कदम उठाना भी आवश्यक हो गया है और हम लगातार उस दिशा में आगे बढ़ रहे हैं जैसे कहीं स्थमीकों के स्किल मैपिंग के काम हो रहा है कहीं स्टार्ट अप्स इस काम में जूटे हैं कहीं माइगरेशन कमिशन बनाने की भाफ हो रही है इसके अलावा केंडे सरकार ने अभी जो फैसले दिये है उससे भी गाउं में रोजगार, स्वरोजगार, लगुद्यों को से जुड़ी विशाल संभावना एक खुड़ी है इस फैसले इंस्तित्यों के समाधान के लिए हैं आत्म निर्वर भारत के लिए हैं अगर हमारे गाउं आत्म निर्वर होते हैं हमारे कस्पे हमारे जीले हमारे राज्य आत्मनिर्व होते हैं तो अनेक समस्याओं ने वो रूप नहीं लिया होता है जिस रूप में वो आज हमारे सामने खड़ी है लेकिन अंधरे से रोशनी की और बढ़ना मानोज स्वभाव है तमाम चुनोतों के वीश मुझे खुशी है कि आत्मनिर भर भारत पर हाज देश में जापक मन्थन शुरू हुआ है लोगों ने अब इसे अपना अभियान बनाना शुरू किया है इस मिशन का नेत्रित्व देश वासी अपने हाथ में ले रहे है बहुत से लोगों ने तो ये करें लिए लोग अब इन लोकल प्रोड़को ही खरीद रहे हैं और वोकल्प और लोकल को प्रमोट भी कर रहे हैं जिनका वीकल्प हम आसानी से भारत में तयार कर सकते हैं असम के सुदीत ने मुझे दिखा है कि वो महिलाओं के बनाए हुए लोकल बैंबू प्रोड़क का करते हैं कि आने वाले दो वर्ष में वे अपने बैंबू प्रोडक को एक ग्लोबल ब्रैंड बनाएंगे मुझे पुरा भरोसा है आत्मनिर भर भारत अध्यान इस दसक में देश को नई उचाई पर ले जाएगा मेरी पहरे देश्वास्यों कोरोना संकट के इस दौर में मेरी विश्व के अनेक नेताओं से बात्चित हुई हैं लेकिन मैं एक सिक्रेट जुरूर आज बताना चाहूंगा विश्व के अनेक नेताओं की जब बात्चित होती हैं तो मैंने देखा इन दिनों उनकी बहुत ज्यादा दिल्चस्पी योग और आयुरुवेद के सबंद होत जैसे जैसे लोगों के जीवन से जुड़ रहा है लोगों में अपने स्वास को लेकर जागुरुता भी लगातार बढ़ रही है अभी कोरोना संकट के दोरान भी देखा जा रहा है कि होलीवूर्ड से हरिदवार तक घर में रहते हुए लोग योग पर भावद गंभीता से ध्यान दे रहे है हर जगा लोगों ने योग और उसके साथ साथ हाईरुवेद के बारे में और ज़्यादा जानना चाहा है उसे अपनाना चाहा है कितने ही लोग जिन्होंने कभी योग नहीं किया वे भी या तो ओनलाइन योग टास से जुड़ गए है या फिर ओनलाइन वीडियो के माद्यम से भी योग सीख रहे हैं सही मैं योग, कम्यूनिटी, इम्यूनिटी और यूनिटी सब के लिए अच्छा है साथियों कोरोना संकर के इस समय में योग आज इसलिए भी ज़्यादा हम है, क्योंकि यह वाइरस हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को सबसे अधारिक प्रभावित करता है योग में तो रेस्पिरेटरी सिस्टिम को मजबूत करने वाले कई तरह के प्राणायम है जिनका असर हम लंबे समय से देखते आ रहे हैं ये ताइम टेस्टिड टेक्निक्स हैं जिसका अपना अलग महत्व है कपाल भाति और अनुलोम बिलोम प्रानायम से अधिक्ते लोग परिचित होंगे लेकिन बस्त्रिकां, शितली, ब्रहामरी जैसे कई प्रानायम के प्रकार है जिसके अनेक लाब भी है वैसे आपके जीवन में योग को बढ़ाने लिए आयुश मंत्राले ने वे इस बार एक अनोखा प्रयोग किया है आयुश मंत्राले ने माई लाइफ, माई योग नामसे अंतराश्टिय वीडियो ब्लॉग उसकी प्रतियोगीता शुरू किया है भारती नहीं, पूरी दुनिया के लोग इस प्रतियोगीता में हिस्सा ले सकते हैं इसमें हिस्सा लेने के लिए आपको अपना तीम मिनिट का एक वीडियो बना करके अप्लोड करना होगा इस वीडियो में आप जो योग या आसन करते हुए वो करते हुए दिखाना है और योग से आपके जीवन में जो बढ़लावाया है उसके बारे में भी बथाना है मेरा आपसे अनुरोध है आप सभी इस प्रतियोगीता में अवश्य भाग ले और इस नए तरीके से आंतर राष्टिय योग दिवस में आप हिस्सेदार बनिये साथियों हमारे देश में करोडों करोड गरीब दसकों से एक बहुत बड़ी चिंता में रहते आए है अगर बिमार पढ़ गए तो क्या होगा अपना इलाज कराएं या फिर परिवार के लिए रोटी की जिंता करें इस तकलीब को समझते हुए इस जिंता को दूर करने के लिए ही करीब डेट साल पहले आविश्मान भारत की वोजना शुरू की गई थी कुछी दिन पहले आविश्मान भारत के लाबारतियों की संख्या एक करोड के पार हो गई है एक करोड से ज़्यादा मरीज मतलब देश के एक करोड से अधीक परिवारों की सेवा हुई है एक करोड से ज़्यादा मरीज का मतलब क्या होता है मालूम है एक करोर से ज्यादा मरीज मतलब नौर्वी जैसा देश, सिंगापूर जैसा देश उसकी जो टोटल जन्संख्या है उससे दो गुना लोगों को मुप्त में इलाज दिया रहा है अगर गरीबों को अस्पदाल में भरती होने के बाद इलाज के लिए पैसे देने पड़ते हैं इनका मुप्त इलाज नहीं हुआ होता तो उन्हें एक मूटा मूटा अंदाज है करीब करीब 14,000 करोड रुपियों से भी ज्यादा अपनी जेब से खर्च करने पड़ते हैं आउश्मान भारत योजना ने गरीबों के पैसे खर्चोने से बचाए हैं मैं आउश्मान भारत के सभी लाभारतियों के साथ साथ मरीजों का उपचार करने वाले सभी डॉक्टरों, नर्सेश और मेडिकल स्टाप को भी बधाई देता हूँ आउश्मान भारत योजना के साथ एक बहुत बड़ी विशेस्ता पॉर्टेबिलिटी की सुविधा भी है पॉर्टेबिलिटी ने देश को एकता के रंग में रंगने में भी मदद की है यानि बिहार का कोई गरीब अगर चाहे तो उसे करनाट का में भी वही सुविधा मिलेगी जो उसे अपने राजी में मिलती इसी तरह मार्ष का कोई गरीब चाहे तो उसे इलाज की वही सुविधा तमिनाडु में मिलती इस योजना के कारण किसी खेतर में जहां स्वास्त की ववस्ता कमजूर है वहां के गरीब को देश के किसी भी कौने में उत्तम इलाज करानी के सहुलियत मिलती है साथ क्यों आप यह जानकर हैनार रह जाएगे कि एक करोन लाभार्थियों में से असी प्रतिशत लाभार्थि देश के ग्रामीन इलाकों के है इन में भी करीब करीब पचास प्रतिशत लाभार्थि हमारी माताएं बहने और बेकिया है इन लाभार्थियों में ज़्यादा तर लोग ऐसी बिमारियों से पिडित थे जिनका इलाज सामान्य दवाओं से संभव नहीं था। इन में से 70 प्रतिशत लोगों की सरजरी की गई है। आप अनुमान लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी तकलिपों से इन लोगों को मुक्ति मिली है। मडिपूर के चुरा चानदपूर में 6 साल के बच्चे केलेन सांग उसको भी इसी तरह आविश्मान योजना से नया जीवन मिला है। केलेन सांग को इतनी छोटी उम्र में ब्रेन की गंभीग बिमारी हो गई। इस बच्चे के पिता दिहाडी मद्दूर है और मां बुनाई का काम करती है। ऐसे में बच्चे का इलाज कराना बहुत कठीन हो रहा था। लेकिन आविश्मान भारत योजना से अब उनके बेटे का मुक्त इलाज हो गया है। कुछ इसी तरह का अनुभव पूडी चेरी की अमुर्था वल्ली जी का भी है। उनके लिए भी अविश्मान भारत योजना संकट मोचक बन कर आई है। अमुर्था वल्ली जी के पत्री की हार्ट एटेक से दुखत मुर्त्य हो चुकी है। उनके 27 साल के बेटे जीवा को भी हार्ट की बिमारी थी। डॉक्त ने जीवा के लिए सर्जेरी की सलहा दी थी। लेकिन दिहाडी मद्दूरी करने वाले जीवा के लिए अपने ख़त से इतना बड़ा अपरशन करवाना संभवी नहीं था। लेकिन अमूर्था वली ने अपने बेटे का आविश्मान भारत योजना में रेजिस्टेशन करवाया और नौ दिनों बाद बेटे जीवा के हाट की सर्जेरी भी हो गई। साथ्यों मैंने आपको सिर्फ 3-4 गटनाओं का जिक्र किया। आविश्मान भारत से तो ऐसे एक करोड से हधिक कहानिया जुड़ी हुई है। ये कहानिया जीते जागते इंसानों की हैं। दूख तकलीब से मुक्त हुए हमारे अपने परिवार जनों की हैं। आपसे मेरा आग्रह है। कभी समय मिले तो ऐसे विक्ति से जरूर बात करिएगा। जिसने आविश्मान भारत योजना के तहट अपना इलाज कराया हो। आप देखेंगे कि जब एक गरीब बिमारी से बहार आता है तो उसमें गरीबी से लड़ने की भी थाकत नजर आने लगी है। और मैं हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर से कहना चाहता हूँ। आविश्मान भारत योजना के तहट जिन गरीबों का मुपतिलाज हुआ है। उनके जीवन में जो सुख आया है, संतोश मिला है। उस पुन्य के असली हकदार आप भी है। हमारा इमानदार टैक्सपेयर भी इस पुन्य का हकदार है। मेरे पहरे देश वास्यों, एक तरफ हम महामारी से लड़ रहे हैं। तो दूसरी दरफ हमें हाल में तूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में प्रकुरतिक आपदा का भी सामना करना पड़ा है। पिछली कुछ हपतों के दोरान हमने पश्चिम मंगार और उरिसा में सूपर साइट्वान अंफान का कहर देखा। तुफान से अनेकों घर तबाह हो गए। किसानों को भी भारी नुक्सान हुआ। हालात का जाए-जा लेने के लिए मैं पिछली हपते और उरिसा और पश्चिम मंगार गया था। पश्चिम मंगार और उरिसा के लोगों ने जिस हिम्मत और बातुरी के साथ हालात का सामना किया है। प्रसौशनी है। संकट की इस गड़ी में देश भी हर तरज से वहां के लोगों के साथ खड़ा है। साथियों एक तरफ जहां पुर्वी भारत तुफान से आई आपना का सामना कर रहा है। वहीं दूसरी तरफ देश के कई हिस्से किड़ीयों या लोकस के हमले से प्रभावित हुए है। इन हमलों ने फिर हमें याद दिलाया है कि छोटा सा जीव कितना नुक्सान करता है। किड़ी दल का हमला कई दिनों तक चलता है। बहुत बड़े क्षेत्र पर इसका प्रभाव पड़ता है। भारत सरकार हो, राज्य सरकार हो, कृशी विभाग हो। प्रसासन भी इस संकट के नुक्सान से बजने के लिए किसानों के मदद करने गए। आधुनिक संसाधनों का भी उप्योग कर रहा है। नए नए आविशकार के तरब भी धान दे रहा है। और मुझे विश्वास है कि हम सम मिलकर के हमारे क्रिशिक शेत्र पर इस संकट आया है। उससे भी लुहा लेंगे, बहुत कुछ बचा लेंगे। मेरे प्याड़े देश्वासियों, कुछ दिन बाद ही 5 जून को पूरी दुनिया विश्व परियावरण दिवस मनाएगी। विश्व परियावरण दिवस पर इस साल की थीम है बायो डायवर्सिटी याने जैव विविदिता। वर्तमान परिस्टित्यों में यथीम विशेश रुप से महत्वकून है। लगडाउन के दौरान पिछले कुछ हटों में जीविन के रप्तान थोड़ी धीमी जरूर हुई हैं। लेकर इससे हमें अपने आसपास प्रकूति के समरुद्ध विविदिता को जैव विविदिता को करीब से देखने का आउसर भी मिला है। आज कितने ही ऐसे पक्षी जो प्रदुशन और सोर सरावे में ओजल हो गए थे। सालों बाद उनकी आवाज को लोग अपने घरों में सून रहे हैं। नदिया सदा स्वचर हैं पसुपुच्षियों को भी खुल कर जीने का हक मिले। आसमान भी साफ सुत्रा हो। इसके लिए हम प्रकूति के साथ तालमेल बिठा कर जीवन जीने की प्रेना ले सकते हैं। मेरे प्यारे देश्वासियों हम बार-बार सुनते हैं। जल है तो जीवन है। जल है तो कल है। लेकिन जल के साथ हमारी जिम्मेवारी भी है। वर्शा का पानी, बारिस का पानी यह हमें बचाना है। एक-एक बूंद को बचाना है, गाउं गाउं वर्षा के पानी को हम कैसे बचाएं, परंपरा कर बहुत सरल उपाए हैं, उन सरल उपाई से भी हम पानी को रोख सकते हैं, पाच दिन, साथ दिन भी अगर पानी रुका रहेगा, तो धरती मा के पास बुझाएगा, पानी फिर जमिन में जाएगा, वही जल जीवन की शक्ति बन जाएगा, और इसलिए इश्वर्षारू तुम है, हम सब का प्रयास रहना चाहिए, कि हम पानी को बचाएं, पानी को सवरक्षत करें, मेरे प्यारे देशवासु, स्वच्य पर्यावरन, सीधे हमारे जीवन, हमारे प्रिगत स्तर पर भी इसके चिंता करनी होगी, मेरा आप से अनुरोध है, कि इस पर्यावरन दिवस पर कुछ पेड़ अवश्य लगाएं, और प्रकृति की सेवा के लिए कुछ ऐसा संकल्प अवश्य लें, जिससे प्रकृति के साथ आपका हर दिन का रिस्ता बना रहे है हाँ, गर में बढ़ रहे हैं, इसलिए पक्षियों के लिए पाने का इंतिजाम करना मत भूलिएगा साथियों, हम सब को ये भी ध्यान रखना होगा, कि इतनी कठीन तप्रशा के बाद, इतनी कठिनाईयों के बाद, देश्त ने जिस तरह हालत सा भाला है, उसे बिगडने नहीं देना है हमें इस लड़ाई को कमजोर नहीं होने देना है, हम लापरवा हो जाएं, सावदानी छोड़ दें, ये कोई विकल्प नहीं है कोरोना के खिलाब लड़ाई अब भी उतनी ही गंबीर है आपको आपके परिवार को कोरोना से अभी भी उतना ही गंबीर खत्रा हो सकता है हमें हर इनसान के जिन्गी को बचाना है इसलिए दोगज की दुरी, चहरे पर मास्क, हाथों को दोना इन सब सावधानियों का वैसे ही पालन करते रहना है जैसे अभी तक करते आए है मुझे पुरा विश्वास है कि आप अपने लिए, अपनों के लिए, अपने देश के लिए ये सावधानी जुरूर रखेंगे इसी विश्वास के साथ आपके उत्तम स्वास के लिए मेरी हार दिख्शुप कामना है अगले मैंने फिर एक बार मन की बात अनेक नए विश्वों के साथ जरूर करेंगे